Hello everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing fine. So guys, यहाँ पे एलएलबी के बारे में बात करेंगे, इसके एंट्रेंस डेट के बारे में एक जो है अपडेट निकल के आ रही है। साथ ही जो है इसमें मैं बता दूं कि आपके डेट जो है वो एक्सटेंड किए गए हैं पीजी आपके रेगुलर और सेल्फ फाइनेंस कोर्स के लिए। तो कितना जो है लास्ट डेट है और साथ ही इसमें जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे आपके एलएलबी एंट्रेंस टेस्ट जो है वो कब हो सकता है। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। गाइस आज का वीडियो हम लोग शुरू कर रहे हैं। देखिए, एलएलबी के लिए सितंबर में होगा एंट्रेंस एवं नामांकन। ऐसा जो है वो कहा जा रहा है कि आपका सितंबर में हो सकता है और ये काफ़ी हद तक जो है वो हो जाए तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि टाइम से जो है वो आपके कहा जा रहा है कि अक्टूबर से क्लासेस एनी how जो है वो शुरू कर देनी है। तो उसके लिए जो है वो सितंबर में, फिर उसके बाद कई चरण में जो है वो एक first merit list, second merit list वगैरह जो आते हैं, उसके बाद जो है वो अक्टूबर में कहा जा रहा है कि आपका कैसे भी जो है क्लासेस शुरू करनी है। तो किस तरह का जो है मामला कब तक है, जैसे कि आप लोगों को पता ही कि इसमें जो है वो लास्ट डेट मतलब अगस्त के एंड तक जो है वो लास्ट डेट बताई गई है। तो इसमें जो है वो जो बातें निकल के आ रही है वो यहाँ पे मैं रीड आउट करता हूँ। देखिए, पटना विश्वविद्यालय के लॉ कॉलेज में एलएलबी फॉर्म में नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। नामांकन के लिए आवेदन इकतीस अगस्त तक किया गया है। जैसे कि मैंने कहा पोर्टल खोला गया, खोल दिया गया है और सितंबर में एंट्रेंस होगा। वही सितंबर अंत तक नामांकन प्रक्रिया पूरी करने पूरी करने का प्रयास विश्वविद्यालय प्रशासन करेगा। अक्टूबर में हर हाल में कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। देखिए, जैसा कि कहा था, मैं कह रहा था कि अक्टूबर में क्लासेस एनी how शुरू करने की बात कही जा रही है। जो प्रिंसिपल सर हैं शरीफ सर ने बताया आपका कि बार काउंसिल के बार काउंसिल ने पत्र के माध्यम से सत्र 2022 में नामांकन की स्वीकृति कॉलेजों कॉलेज को दे दी है। तो जो मैंने बातें शुरू में कही थी कि हो सकता है कि आपका जो प्रॉब्लम था वो बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अप्रूवल का वेट किया जा रहा था, डेट्स वाई जो है इसका फॉर्म नहीं आ रहा था। इसमें जैसे पता चल रहा है कि पत्र के माध्यम से जो है वो अप्रूवल मिला है, उसके बाद जो है वो यहाँ पे एडमिशन की प्रक्रिया जो है वो हमें फॉर्म्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए, सीट के बारे में कई सारे स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि 120 सीट पे होगा या 300 पे होगा। तो मैं पहले से कहा था कि 120 पे ही होगा, क्योंकि हाई कोर्ट का जो ऑर्डर था, देखिए वही बातें कही जा रही है आगे कि कॉलेज को 120 सीटों के लिए जो है हाई कोर्ट की स्वीकृति मिली है और जब तक शिक्षकों के पद का सेक्शन नहीं हो जाते, डेट मीन्स की अपॉइंटमेंट नहीं हो जाती, जो विश्वविद्यालय है इन्हीं सीटों पर नामांकन लेना होगा। ठीक है, मालूम हो कि पहले जो है वो 300 सीटों पर नामांकन होता था, एज you all know. ठीक है, तो इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो आपको तैयारी वगैरह करनी है एंड I hope कि आप जो है इतने समय में तैयारी वगैरह कर रहे होंगे। और साथ ही जो है वो कट ऑफ जो है लास्ट ईयर, मतलब देखिए पिछले साल कट ऑफ वगैरह का कुछ सीन नहीं था, टॉप 120 जो भी स्टूडेंट्स थे उनका जो है वो नाम दे दिया गया था। तो उस हिसाब से जो है वो आपको तैयारी वगैरह करनी है कि आपको टॉप टॉप 120 में आ जाना है, ठीक है। तो ये जो बातें हुई एलएलबी के बारे में, और देखिए ये सब जो बातें थी 120 सीटें हो, हो रही हैं, ऑफलाइन वगैरह होता है और सितंबर में होने की चांस है। अब देखिए कि सितंबर में कब होता है, जब भी डेट वगैरह अनाउंस होती है ऑफिशियल सोर्सेज से तो मैं यहाँ आपको अपडेट कर दूंगा। देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि आपका जो फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट थी 15 अगस्त थी PG Regular और कह सकते हैं कि आपके सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्स के लिए। तो इसमें जो है वो कहा जा रहा है कि आपका डेट जो है वो बढ़ा दिया गया है, जैसे कि PG graduate regular self financing course, जैसे कि बैचलर ऑफ आर्ट्स, जैसे कि आपका ब्लिस और ये सब, तो एक्सटेंड कब कर तक कब तक किया गया है, पच्चीस आठ एट मीन्स कि पच्चीस अगस्त तक जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। वेल गाइज यही था अपडेट आपका, और टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा ak ranjan। आने वाले दिनों में थोड़ा सा जो है वो कंटिन्यूएशन जो है बिगड़ गया, लेकिन जो है मैं रेगुलर जो है वो कंटेंट पोस्ट कर रहा हूँ आपके जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इंग्लिश से रिलेटेड, आपके पॉलिटी से रिलेटेड, ताकि सबसे पहले जो है वो आप एलएलबी के लिए जो है पॉलिटी का सेक्शन सबसे पहले कंप्लीट कीजिएगा, और करंट अफेयर्स वगैरह के लिए कई सारे बुक्स वगैरह आती है, तो मैं प्रिपरेशन पे ओवरऑल बात कर चुका हूँ, लेकिन आ, कोई भी डाउट है तो वहाँ पे आप ज़रूर जुड़िए। और INSTAGRAM- akrvlogger है, वहाँ पे आके आप जुड़ सकते हैं और कोई भी सवाल है तो पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में मैं बस इतना ही रखता हूँ। यहाँ तक वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, bye bye, see you in the next.